नमस्कार वन इंडिया में आपका स्वागत है मुंबई इंडियन्स को आइपियल शुरू होने से पहले ही बड़ा जटका लगा है खबर ये है कि टीम के तेजगेंद बाज लसित मलिंगा नहीं खेलेंगे आइपियल के शुरूआती हफ़ते में लसित मलिंगा टीम के साथ नहीं होंगे कुछ मैच मुंबई इंडियन्स को मलिंगा के बिना ही खेलना होगा ऐसे में मलिंगा की कमी तो टीम को खलने वाली है खबरों के अनुसार टीम के प्रमुख गेंद बाज लसित मलिंगा नीजी कारणो के चलते 19 सितंबर से 10 नवंबर के बीच खेले जाने वाले आइपियल के शुरूआती मैचों में शामिन नहीं हो पाएंगे ESPN क्रीक इंफो की खबर के नुसार मलिंगा के पिता विमार चल रहे हैं और आने वाले हफतों में उनको सरजरी करवानी पढ़ सकती है इसलिए मलिंगा घर में उनके ही पास रहना चाहते हैं इसके अलावा कोलूम्बो में ही लसित मलिंगा अपनी ट्रेनिंग भी जारी रखेंगे उमीद की जा रही है कि लसित मलिंगा मुंबई इंडियन से आईपियल के दुसरे हिस्से में जुड़ पाएंगे ये भी कहना कठीन है कि मलिंगा सिर्फ पहले हफते ही बाहर रहेंगे या फिर आधा टोड़ामेंट वो नीजी कारणों से नहीं खेल पाएंगे पर बड़ी ख़बर ये है कि मुंबई इंडियन्स को दुबई पहुँचने से पहले बुरी खबर मिल चुकी है इसके अलावा जो बड़ी खबर है वो ये कि कोरोणा वायरिस महमारी के चलते श्विलंकाई सरकार ने नियम बनाये हैं देश में आने वाले लोगों को 14 दिनों तक कुरंटाइन में रहना पड़ेगा ऐसे में अगर मलिंगा IPL के लिए UA जाने का फैसला लेते हैं और जरूरत पढ़ने पर अगर उन्हें वापस आना पड़ा तो उन्हें 14 दिनों का कुरंटाइन में रहना पड़ेगा इसलिए उन्होंने परिवार के पास रुखने का फैसला किया बता दे 19 सितंबर से लेकर 10 नवंबर तक IPL सीजन 13 चलने वाला है गत विजेता मुंबे इंडियंस की टीम खिताब बचाने की इरादे से इस बार टूडामेंट में उतरेगी इस खबर में बस इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ